मानव पुत्र मनुष्यों के हवाले कर दिया जाएगा। वे उसे मार डालेंगे और वह तीसरे दिन जी उठेगा। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय सत्रह, पद संख्याएँ बाईस और तेईस। आज का शुभ संदेश, ये यरूशलेम प्रभु की स्तुति कर। ये यरूशलेम प्रभु की स्तुति कर। प्रभु में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज माता कलिसिया सन्त मेक्सीमिलियन कोल्बे का शहीदत का दिवस मनाती है। एक पुरोहित किस प्रकार अपना जीवन दूसरों के लिए निछावर करते हैं। शायद सुसमाचार या आज सही बैठता है। प्रभु अपने मृत्यु के बारे में, दुख भोग के बारे में, पुनरुत्थान के बारे में द्वितीय भविष्यवाणी संत मत्ती का सुसमाचार में देते हैं। सन्त मेक्सीमिलियन कोल्बे वही जीवन जीते हैं जो प्रभु उनसे चाहते हैं। किस प्रकार वो अपना जीवन एक और व्यक्ति के लिए, उनका परिवार को समझते हुए, परिवार के सदस्यों को समझते हुए वो अपना जीवन उनके कारण निछावर करते हैं। प्रिय विश्वासियों, हमारा ख्रीस्तीय जीवन यही पर निहित है, टिका हुआ है कि मैं एक दूसरे से प्यार करूँ जैसे मैं अपने से प्यार करता हूँ। सांसारिक व्यवस्था मानव के लिए बनाई गई है ताकि वो समाज में एक जीवन को व्यवस्थित करते हुए अच्छे से बिता सकें, यानी समाज में समानता हो, भाईचारा हो, आपसी प्रेम बढ़े। लेकिन बारंबार हम देखते हैं मनुष्य अपने स्वार्थ के कारण, अपने कारण दूसरों के खिलाफ जाते हैं, उन नियमों को खिलाफ जाते हैं, समाज के भाईचारे के खिलाफ जाते हैं, आपसी प्रेम के खिलाफ जाते हैं। जब मुझे मौका मिलता है भाईचारा दिखाने का, समानता दिखाने का, प्रेम को दिखाने का, क्या मैं आगे बढ़ता हूँ या पीछे हटता हूँ? आज का सन्त मेक्सीमिलियन कोल्बे से हम प्रार्थना करें, उनका उदाहरण को हम धारण करें, जैसे उन्होंने भाईचारे को दिखाया, प्रेम को दिखाया और वह समानता का भाव को सामने रखा। प्रभु उनके जीवन के द्वारा हम सबों को ये जीवन जीने के लिए प्रेरणा दें कि हम भी एक दूसरों के संतुष्टि के लिए ना केवल अपने ईर्ष्या के लिए जिएं। प्रभु हम सबको आशीष कृपा से भर दें। आमीन।